Hello everyone, am I audible to everyone? एक बारी कंफर्म कीजिए क्या आप सभी को मेरी आवाज आ रही है? Okay, today we will be talking about species. सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि किस तरह के पीवाईक्यूज इस टॉपिक से आते हैं, बिकॉज उससे हमारे को काफी क्लैरिटी मिल जाएगी कि हमें इस टॉपिक को किस तरह से स्टडी करना है। एज यूजुअल एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के थ्रू इसे समझने की कोशिश करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, Which of the following have species that can establish symbiotic relation with other organisms? सबसे पहले सिनेडेरियंस, फंगाई एंड प्रोटोजोआ। तो ये तीन ऑप्शंस आपको दे रखे हैं। अब देखो क्लियरली यहां पर आपसे पूछा गया कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप इनमें से कौन सी स्पीशीज एस्टैब्लिश करती है। तो मैं यहां पर आपको सबसे पहले ये बता देता हूं सिम्बायोटिक रिलेशंस होते क्या है, फिर उसके बाद आपको चीजों को आंसर करने में शायद हेल्प मिले। देखिए, आपने शायद लेगुमिनस प्लांट्स के बारे में सुना होगा, जैसे हमारी पल्सेस होती हैं, इनकी जड़ों में कुछ आपके बैक्टीरिया ऐसे रहते हैं जो नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं और इन पल्सेस को नाइट्रोजन सप्लाई करते हैं। इन रिटर्न ये पल्सेस भी इनको न्यूट्रिशनल फीड देती है। तो यहां पर इन दोनों के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशन है, इन दोनों के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशन है। अब एक ऐसे ही एग्जांपल आप पॉलिप्स का देख सकते हैं और जो आपको कोरल्स में देखने को मिलता है, मतलब कोरल जो आपको देखने को मिलते हैं उसमें लाइक सिम्बायोटिक रिलेशन है पॉलिप और जूजेंथलिन का। तो वो भी आप एक एज एन एग्जांपल देखें तो दो स्पीशीज कैसे एक दूसरे को एक शेल्टर प्रोवाइड कर रही है और दूसरा उस स्पीशीज को फूड प्रोवाइड कर रही है, तो वो भी एक तरह का सिम्बायोटिक रिलेशन ही। तो यहां पर आपसे पूछा गया कि इनमें से फंगई हो गया, प्रोटोजोआ हो गया या सेनेडेरियंस हो गए, ये आपस में, ये आपस में कैसे एक दूसरे की मदद कर सकते हैं, मतलब ऐसी कोई स्पीशीज इनकी एग्जिस्ट करती है। तो यहां पर डेफिनेटली इन तीनों के लिए, तीनों के केस में आप देख सकते हैं कि फंगई के साथ भी ऐसा होता है और इवन प्रोटोजोआ और निंडियर, निंडेरियास के साथ भी ये होता है। तो यस, तीनों ही यहां पर करेक्ट आंसर है। मतलब हमें कोई सिम्बायोटिक रिलेशन वाली स्पीशीज हो उसके बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि बेसिक कॉन्सेप्ट जो है सिम्बायोटिक रिलेशन क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया होना। अब दूसरा क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है।
आपसे ये पूछा गया है, एक सैंडी और सलाइन एरिया है, वहां पर नेचुरल हैबिटेट है किसी इंडियन एनिमल स्पीशीज का, एनिमल के कोई वहां पर नेचुरल प्रेडेटर नहीं है और वहां पर उनको सिर्फ और सिर्फ थ्रेट है उनके हैबिटेट डिस्ट्रक्शन से। तो इनमें से कौन सा जानवर है ये? Indian wild buffalo, Indian wild ass, Indian wild boar और इंडियन गिजले। अब देखो ये क्वेश्चन काफी सिंपल सा है, अगर आपने लाइक यहां पर हमारे को क्या समझ में आ रहा है उसे समझते हैं। सबसे पहले अगर किसी हम एनिमल के बारे में पढ़ रहे हैं तो एटलीस्ट अगर उसका कोई यूनिक हैबिटेट है उसके बारे में हमें पता होना चाहिए। मतलब जैसे अगर आप मेरे से कहें कि ढोल का हैबिटेट हमें पता होना चाहिए, तो ढोल बहुत ही कॉमन एनिमल है, बहुत से लैंडस्केप में उसे देखा जा सकता है, तो उसके बारे में इतना डिटेल में जानना आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। But at the very same time अगर कोई मेरे को कहे कि भाई डांसिंग डियर के बारे में आपको पता होना चाहिए, तो मैं कहूंगा डेफिनेटली इसके बारे में पता होना चाहिए, बिकॉज इसका जो हैबिटेट है वो यूनिक है। ये फ्लोटिंग नेशनल पार्क में देखने को मिलता है जो कि मणिपुर में स्टैब्लिश्ड है और उन्हें कहा जाता है फुमडीज। तो वो एक आपको पर्टिकुलर आप ये कह सकते हैं कि टाइप ऑफ हैबिटेट में ही मिलता है, बाकी हर जगह कॉमनली नहीं देखने को मिलता। तो इसी तरह से यहां पर बात की गई है आपके एक जानवर के बारे में जिसको कहा गया है कि भाई सैंडी और सलाइन एरिया में देखने को मिलता है। तो वाइल्ड बफेलो की बात की जाए तो असम वाले एरिया में ये देखने को मिलता है, तो ये तो नहीं हो सकता। एंड बोर का भी यही है कि ये आपको लाइक जहां पर अच्छा खासा फॉरेस्ट कवर एरिया हो वहां पर देखने को मिलेगा। गिजले का भी यही रहता है। सिर्फ और सिर्फ इसमें इंडियन वाइल्ड एस ऐसा है जो आपको सैंडी एरिया में देखने को मिल जाता है। तो याद रखना आंसर इसका इंडियन वाइल्ड एस है। नाउ आईयूसीएन कैटेगरी में आपसे मैंने हमेशा कहा है कि तीन चीजों के बारे में याद रखना है। एक तो कोई भी स्पीशीज क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो, इंडेंजर्ड हो या वनरेबल कैटेगरी में, इन तीन कैटेगरी में से किसी में भी अगर स्पीशीज फॉल कर रही है तो उसका नाम आपको पता होना चाहिए। अब यहां आपसे ऐसा ही पूछा गया है कि भाई which of the following group of animal belongs to critically endangered species? Great Indian bustard, musk deer, red panda, Asiatic wild ass, Kashmir stag, cheetal, blue, uh, blue bull and uh, great Indian bustard, snow leopards, swamp deer, rhesus monkey and sarus crane, then lion tail macaque, blue bull, Hanuman langur and cheetah.
अब देखो जो चीतल है कॉमनली आप देखेंगे जहां भी ना, अ, जैसे हमने चीता का री इंट्रोडक्शन किया था या किसी एरिया में नया हम नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व बनाना चाहते हैं, उस एरिया में कॉमनली हम चीतल को इंट्रोड्यूस करते हैं। चीतल इज लाइक कि बहुत इंडेंजर्ड कैटेगरी में तो नहीं आता, कॉमनली देखने को मिल जाता है। तो यहां पर तो ये दोनों ही आपके ऑड वन आउट है। उसके अलावा स्वैम्प डियर भी इतना ज्यादा कोई आपका लाइक बहुत इंडेंजर्ड कैटेगरी में नहीं आता है, तो ये भी आप इसमें लाइक अलग निकाल सकते हैं। तो ये तीन ऑप्शंस तो आपको कॉमनली हर जंगल में सुनने को मिल जाते हैं। तो दैट्स वाई अगर आप जब भी किसी नेशनल पार्क के बारे में पढ़ रहे हैं और कॉमनली कोई नाम आपको फ्रिक्वेंटली सुनने को मिल रहा है, जैसे मान लीजिए कोई लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में हो या कोई नियर थ्रेटन कैटेगरी में हो, जो फ्रिक्वेंटली आपको नाम सुनने को मिलते हैं ना, कई बार वो ऑप्शंस को एलिमिनेट करने के काम आता है। हर बार आप हर एनिमल के बारे में शायद ना जानते हो, तो यहां पर आपको याद रखना है, जिस भी आप स्पीशीज के बारे में पढ़ रहे हैं अगर वो लीस्ट कंसर्न या नियर थ्रेटन कैटेगरी में है तो उसको स्किप नहीं करना है, एटलीस्ट वो आपको एक ऑप्शन को एलिमिनेट करने में हेल्प कर सकता है। तो यहां पर इसका करेक्ट आंसर बनेगा A option, great Indian bustard, musk deer, red panda and Asiatic wild ass. ये चारों ही आपके इस कैटेगरी में आ जाते हैं। नाउ अगर कोई स्पीशीज रिसेंटली हमने ढूंढी हो, मतलब डिस्कवरी हुई हो किसी नई स्पीशीज की, तो उसके बारे में भी UPSC क्वेश्चन पूछ लेता है। अब इसमें आपसे किस तरह का क्वेश्चन पूछा है जरा देखिए। Recently our scientist have discovered a new and distinct species of banana, banana plant which attain height of 11 meter and has orange colored fruit pulp. In which part of India it has been discovered? और देखो ये क्वेश्चन ऐसा है कि जिसके बारे में अगर आपने पढ़ा होगा ना तभी आप आंसर कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर पाओगे। ऑप्शन है आपके पास Andaman and Nicobar Islands, Annamalai, Maikal Hills, tropical rain forest of north east. देखो एक मैं आपको चीज बताता हूं, जनरली आप जो नई स्पीशीज देखेंगे ना, या तो आपको वेस्टर्न घाट में देखने को मिलेगी, या north eastern part of India, या आपको अंडमान एंड निकोबार।
कई बार ये आपको ऑप्शंस एलिमिनेट करने में हेल्प कर सकते हैं। ऑल्दो यहां पर आपको ये याद रखना है कि ये जो बनाना की स्पीशीज मिली थी ये मिली थी अंडमान एंड निकोबार में। इसके आंसर को रटने की जरूरत नहीं है, try and learn the thing कि भाई अगर कोई नई स्पीशीज मिलती है मैं उसे एक अलग से पेज पे नोट डाउन करूंगा और उसको कहां ढूंढा गया है उसके बारे में वहां पर लिखूंगा। तो एटलीस्ट ये एक आप चार्ट या कुछ ऐसा बना सकते हैं तो वो आपको काफी हेल्प करेगा। अब देखो यहां पर आपसे पूछा गया due to some reasons if there is a huge fall in population of species of butterflies what could be its likely consequences. तो यहां पर पहला है pollination of some plant could be adversely affected, there could be drastic increase in fungal infection of some cultivated plant, it could lead to a fall in population of some species of wasp, spider and birds. Select the correct answer using the code given below. 1 only, 2 and 3, 1 and 3 and 1 2 3. अब देखो यहां पर जो बटरफ्लाई है ना, बटरफ्लाई का बहुत डीप इंपैक्ट होता है किसी भी इकोसिस्टम की हेल्थ के ऊपर। तो आप ये कह सकते हो सबसे प्रोमिनेंट और बहुत इंपॉर्टेंट स्पीशीज है ये। क्यों? क्योंकि अगर बटरफ्लाई नहीं होंगी तो आपको पॉलिनेशन नहीं देखने को मिलेगी, पॉलिनेशन रुक जाएगी। अब अगर पॉलिनेशन रुक गई तो इससे नई वैरायटीज नहीं डेवलप होंगी प्लांट्स की, मतलब प्लांट्स में इवॉल्व करने की टेंडेंसी कम रहेगी, जिसकी वजह से अलग-अलग बीमारियों के कारण प्लांट्स मरने लगेंगे। तो यहां पर अगर बात की जाए फर्स्ट स्टेटमेंट की, तो इससे क्या प्लांट्स के पॉलिनेशन के ऊपर एडवर्स इंपैक्ट पड़ेगा? The answer is correct. क्या इससे फंगल इंफेक्शन के ऊपर असर पड़ेगा? The answer is correct, but the word used here is drastic increase, मतलब एकदम से बहुत ही ज्यादा, तो वो चीज गलत है। यहां आपको समझना होगा एकदम से बहुत ज्यादा आपको इंपैक्ट नेचर में इस तरह से नहीं देखने को मिलता। नेचर में ग्रेजुअल चीज एक्सकलेट करती है और फिर टॉप पे पहुंचती है। जैसे आप क्लाइमेट चेंज को देखते हैं, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड परेशानियां अभी शुरू हुई हैं, आने वाले फ्यूचर में ये कंटिन्यूसली इंक्रीज करती जाएगी, करती जाएगी, करती जाएगी और एक फिर बड़ी प्रॉब्लम बन जाएगी। तो नेचर में इस तरह से वर्क होता है, एकदम से कुछ नहीं। मतलब ये आपका रणविजय नहीं है कि एकदम से गुस्सा आया और पूरी दुनिया को मिटाने चला गया वो, है ना। तो यहां पर एनिमल किंगडम में ऐसा नहीं होता। तो ये सेकंड ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। अब इसमें कहा गया कि भाई कुछ स्पीशीज वॉस्प की और स्पाइडर की और बर्ड्स की, इनके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। Yes, the answer is quite simple. आप एक बात समझिए, मैं जैसे वेजिटेरियन हूँ, मैं रोटी दही सब्जी ऐसी चीज़ें खाता हूँ। अब अगर रोटी दही सब्जी ही बनना बंद हो जाए तो क्या मेरे एग्जिस्टेंस के ऊपर, मतलब, मतलब दुनिया में वेज खाना मिलना ही बंद हो जाए, मेरे को किसी ऐसे आइलैंड पे फेंक दिया गया है जहां पर मैं सिर्फ नॉन वेज ही खा सकता हूं, वेज कुछ भी नहीं मिलेगा मेरे को, तो वहां पर मेरा सर्वाइवल तो ऑलमोस्ट जीरो है। ठीक है जी, सेम चीज आप देखिए कि कुछ वॉस्प, स्पाइडर और बर्ड्स के लिए ये बटरफ्लाई एज अ फूड का काम करते होंगे। अब फूड चेन में किसी भी तरह का डिस्ट्रप्शन आता है तो उसका डायरेक्ट इंपैक्ट उस स्पीशीज के एग्जिस्टेंस के ऊपर पड़ता है। जैसे मान लीजिए अगर हर्बीवोरस जो है ये एग्जिस्ट ना करें तो क्या टाइगर सर्वाइव कर सकता है? The answer is yes, ये थोड़े बहुत छोटे कार्निवोर्स को भी खा सकता है। But at the same time अगर जैसे आप ढोल को देखते हैं या आप वुल्फ वगैरह को देखते हैं, अब अगर छोटे जानवर एग्जिस्ट नहीं करेंगे हर्बीवोरस, उनके ऊपर इसका बहुत ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पर पहला और तीसरा ऑप्शन ठीक बन जाता है एंड आंसर बनेगा आपका सी ऑप्शन। आंसर बनेगा C option. Now try this thing. Consider the following statement. Most of the world's coral reef are in tropical water. More than one third of world's coral reef are located in territories of Australia, Indonesia, Philippines. Coral reef host far more number of aniphilia, animal philia than those hosted in tropical rainforest. अब यहाँ पर which of the following statement given above is or are correct? 1 and 2 only, 3 only, 1 and 3 and 1 2 3. Corals के बारे में तो आई होप आप सभी ने पढ़ा है, तो इसको तो आप इजीली अटेम्प्ट कर ही सकते हैं। इस क्वेश्चन को तो आप इजीली अटेम्प्ट कर ही सकते हैं। एंड देखो कोरल्स के बारे में ये कहा जाता है कि they live in symbiotic relations. अब इसको एग्जिस्ट करने के लिए कुछ स्पेसिफिक चीजें रिक्वायर्ड होती है, जैसे टेम्परेचर आपका 20 डिग्री सेल्सियस से नीचे नहीं जा सकता और 25 से 26 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जा सकता, अदरवाइज कोरल ब्लीचिंग हो जाएगी। पानी में बहुत ज़्यादा डस्ट या आप ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा टर्बुलेंस नहीं होना चाहिए, अदरवाइज यहाँ पर फोटोसिंथेसिस के ऊपर असर पड़ेगा और फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाई तो भी यहाँ पर आपके कोरल्स की डेथ हो जाती है। सिमिलरली यहाँ पर अगर बात की जाए कोरल्स के बारे में तो आपको याद रखना है कि जहां पर डेल्टा फॉर्मेशन होता है उन एरिया में भी आपको कोरल्स नहीं देखने को मिलते हैं, because too much fresh water is not what they like. उनको सलाइन, मतलब सलाइन तो नहीं कहूंगा, बट उनको लाइक आप ये कह सकते हैं सॉल्ट रिच वाटर चाहिए होता है। तो यस, यहां पर इस चीज को भी याद रखना है कि पानी के अंदर कितनी सैलिनिटी है इसके ऊपर भी ये डिपेंड करेगा, पानी का क्या पीएच लेवल है इसके ऊपर भी डिपेंड करेगा। तो there are a lot of things on which you can say this coral reef focus upon. अब मैंने आपको कहा टेम्परेचर 20 टू 26 के बीच में होना चाहिए, तो ये सिर्फ और सिर्फ ट्रॉपिकल एरियाज में देखने को मिलता है, क्योंकि टेम्परेट एरिया में या पोलर एरिया में जो पानी का टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा लो है, जिसकी वजह से ये सिर्फ और सिर्फ ट्रॉपिकल वाटर में ही एग्जिस्ट करते हैं। तो पहली स्टेटमेंट आपकी ठीक हो गई। अब डाउट आता है कि भाई ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और फिलीपीन में क्या वन थर्ड वर्ल्ड के कोरल्स एग्जिस्ट करते हैं, और उसके अलावा क्या यहां पर आपको biodiversity ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट से ज्यादा देखने को मिलती है? तो answer is yes. You have to understand कि इन्हें अक्सर रेन फॉरेस्ट ऑफ ओशंस कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? बिकॉज यहां पर आपको बहुत ज्यादा biodiversity देखने को मिलती है। तो इस वजह से यहां पर आपके तीनों ऑप्शन ठीक हो गए, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में जैसे ग्रेट बैरियर रीफ है, यहां पर आपको लाइक इंडोनेशिया में भी बहुत से रीफ्स देखने को मिल जाते हैं, तो इस वजह से यहां पर वन थर्ड आपको पॉपुलेशन की देखने को मिलती है। Now try to attempt this question. Consider the following animals: hedgehogs, marmot, pangolins. To reduce the chance of being captured by predator, which of the following organism rolls up and rolls up rolls up and protect itself from or their vulnerable part? 1 and 2, 2 only, 3 only, 1 and 3. Try कीजिए इस क्वेश्चन को। हाँ जी, जल्दी से। देखो हेजहॉग और पेंगोलिन, पेंगोलिन की ना के, जो स्किन होती है काफी हार्ड होती है, तो ये दोनों ऐसा करते हैं जो जिसमें ये अपने आप को जैसे ऐसे रोल करके अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। जो इनका वनरेबल पार्ट होता है उसके ऊपर कोई अटैक करेगा तो इनकी डेथ हो सकती है, तो ये दोनों उस चीज को परफॉर्म करते हैं। तो yes, the answer will be D option 1 and 3। तो यहां पर कई बार कुछ एनिमल्स के स्पेशल एक्टिविटीज को भी आपको याद रखना होगा। Now consider the following animal: sea cow, sea horse, sea lion. Which of the above is or are mammal or mammals? अब देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो कि भाई इनमें से कौन सा डायरेक्टली अपने यंग वंस को जन्म देता है, तो आप इस क्वेश्चन को इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं।
जल्दी से इस क्वेश्चन को ट्राई करके देखिए। हाँ जी, जल्दी से, सी काउ और इनमें से कौन सा आपका इस कैटेगरी में आता है मैमल्स की? हाँ जी, मैमल्स की कैटेगरी में इनमें से कौन सी स्पीशीज आती हैं? थर्ड ऑप्शन टू। अरे सी हॉर्स तो एक छोटी सी आपकी फिश टाइप से ऐसे दिखती है, ये बहुत बड़ा कुछ नहीं है। तो अगर इसका साइज छोटा है तो देयर इज अ चांस कि ये अंडे ही ले करेगा। तो सी हॉर्स को अगर आप देखेंगे ना तो बड़ा छोटा सा आपका एक ऑर्गेनिज्म है, नॉट, uh, बिग साइज का नहीं है ये। तो यहाँ पर सी काउ और सी लॉइन ये दो हो सकते हैं, तो आंसर बनना चाहिए आपका B option. Yes, last question of the day, which of the following is the national aquatic animal of India? अब इसका आंसर तो आप सभी को पता होना चाहिए, जल्दी से अटेम्प्ट कीजिए इस क्वेश्चन को। The answer is Gangetic dolphin. Now let us talk about क्या करंट अफेयर्स में आज हम पढ़ने वाले हैं। Recently there was a tiger population census in India and जिसमें we have found, uh, found out कि भाई इंडिया में कहीं 1411 टाइगर्स हुआ करते थे, अब we have more than 3600 tigers in India. So the population of tiger is continuously increasing and hence India में हमने जो टी इंटू टू प्रोग्राम था उसके टारगेट को अचीव कर लिया है। But before starting with this let's see कि क्या कुछ चीजें हैं जो हमें याद रखनी। According to latest tiger census at least 3100 tigers are existing in India. Although in two thousand 2018 it was around 2900 and 2014 में इट वाज अराउंड 2200। तो अभी की बात करें, the number of tigers are continuously growing because of continuous effort from the government of India. जैसे प्रोजेक्ट टाइगर को हमने सक्सेसफुली इंप्लीमेंट किया, ऑल्दो 1973 में ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था, बट 2004 तक इसके रिजल्ट्स इतने अच्छे नहीं थे, बिकॉज 2004 में एक रिपोर्ट पब्लिश होती है मिसिंग टाइगर, जहां पर यह पता लगता है कि सरिस्का टाइगर रिजर्व में एक्चुअल में कोई टाइगर एग्जिस्ट करता ही नहीं है, एंड पोचिंग जो था वो एक मेजर थ्रेट माना जा रहा था इन टाइगर्स के सर्वाइवल के लिए। एंड टाइगर्स आपके इकोसिस्टम में टॉप मोस्ट प्रेडेटर है, and because of which it has a unique, it has a unique, it has a unique feature. Because comment show हो नहीं रहे हैं क्या? अरे आकाश, आज की क्लास है, कमेंट मेरे को शो तो हो रहे हैं, बट मेरे को आप आंसर के साथ ये नहीं बता पा रहे हैं कि कौन से क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन नंबर शायद आपके क्वेश्चंस में नहीं लिखा हुआ था, इस वजह से वो लाइक एक प्रॉब्लम है। चलो कोई बात नहीं, क्लास कैंसिल नहीं है, और न्यूज़पेपर की क्लास भी आज 3:30 पी एम अराउंड मैं लेने वाला हूँ। कल कुछ फैमिली फंक्शंस थे, मैंने आपको जैसा बताया था, उसकी वजह से लेट फ्री हुआ था, तो क्लास थोड़ा डिलेड है, बट यस लाइव क्लास है। हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता कि रिकॉर्डेड क्लास आपको डाल के दे दी, नहीं, ऐसा नहीं है। Now try to understand this part. देखो, अगर हम बात करते हैं टाइगर की, तो टाइगर आपका एक टॉप प्रेडेटर है। अब टॉप प्रेडेटर होने की वजह से ये हर्बीवोरस की पॉपुलेशन को चेक में रखता है, जिसकी वजह से ये एक तरह से एक इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट और प्रिजर्व करने के लिए इंपॉर्टेंट स्पीशीज है। तो ये कहा जा रहा है कि भाई इनका जो टाइगर का जो नंबर है वो इंक्रीज होना किसी एरिया में, वो भी हमारे लिए एक समस्या क्रिएट कर सकता है, बिकॉज फूड अवेलेबिलिटी कम हो जाएगी। अब जैसे मान लो किसी एरिया में टाइगर की पॉपुलेशन कंटिन्यूसली राइज कर रही है and at the very same time the food availability is shrinking, declining, तो उससे प्रॉब्लम ये होगी कि आने वाले समय में वो टाइगर की पॉपुलेशन उस इकोसिस्टम में ज़्यादा देर तक सर्वाइव नहीं कर पाएगी और फिर उनकी डेथ होने लगेगी। जैसा कि कल हमने नीलगिरी बायोस्फीयर के केस में भी देखा था, जहां पर टाइगर की पॉपुलेशन में आपको कुछ कमियां देखने को मिल रही है, जैसे इन्फेक्शंस फैल रही हैं, आपस में फाइट के कारण, इंजरीज के कारण टाइगर मर रहे हैं, जस्ट बिकॉज पॉपुलेशन का नंबर इंक्रीज हो रहा है और उस एरिया की कैरिंग कैपेसिटी के बियॉन्ड है। अब कैरिंग कैपेसिटी क्या होता है, आप एक चीज को समझिए। जैसे मान लीजिए मैं 50 किलो के वजन को ऐसे उठा सकता हूं, मान लीजिए। अब अगर इस वजन को 70 या 80 किलो कर दिया जाएगा तो that is beyond my carrying capacity.
तो उसी चीज को यहाँ पर आपको समझना होगा कि हर इन्वायरमेंटल इकोसिस्टम की एक कैरिंग कैपेसिटी होती है and beyond which if things are increased तो यहाँ पर उसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं। तो आपको टाइगर की बहुत ज्यादा पॉपुलेशन इंक्रीज होगी तो उससे ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट भी इंक्रीज होगी। तो यहाँ पर इस वजह से ये आपको समझना होगा कि टाइगर की पॉपुलेशन को भी हमें कंट्रोल में रखना होगा। अभी 50 साल पूरे हुए थे लास्ट ईयर 2023 में प्रोजेक्ट टाइगर को। ऑल्दो प्रोजेक्ट टाइगर को मैं इसलिए इस टॉपिक के अंडर लेके आया हूं, देखो आप एक बात समझिए, प्रोजेक्ट टाइगर को 50 साल हुए, tiger census last year conduct हुआ, देयर इज ह्यूज पॉसिबिलिटी कि क्वेश्चन इस टॉपिक के ऊपर आपको आ जाए, इस वजह से इसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। अब कहते हैं कि भी सबसे ज्यादा टाइगर की पॉपुलेशन कहां पर ग्रो करी, कहते हैं शिवालिक हिल्स के एरिया में, गैंगटेक फ्लड एरियाज में and even north eastern hills में और ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स, सुंदरबन, यहां पर सबसे ज्यादा आपकी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है। सबसे पॉपुलेशन के कंसर्न्स कहां पर देखने को मिले, कहते हैं जी पॉपुलेशन वेस्टर्न घाट में आपकी कम हो रही है, जो कि एक मेजर प्रॉब्लम हमारे सामने है। अब अभी लेटेस्ट सेंसस का ऑल्दो ब्रेकडाउन नहीं आया पूरी तरह से, बट इसमें जैसे कैमरा, अ, कैमरा ट्रैप्स को हमने यूज किया एंड स्टेट वाइज कितने टाइगर कहां पर कितने मिले हैं, इसको भी अभी ब्रेकडाउन करना बाकी है। तो कुछ एस्टिमेट्स के हिसाब से ये कहा जा रहा है कि 3300 के आसपास आपको टाइगर्स देखने को मिल रहे हैं, कुछ में 3600 के आसपास भी बताए गए। तो ऑन एन एवरेज हम देखें तो 3000 से अबव हमारे को नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। अब टाइगर में अगर हम बात करते हैं, नियरली हमारे पास 5 मेजर टाइगर जोन्स हुआ करते थे और इन सब में पॉपुलेशन इंक्रीज होने की वजह से हमें इंफ्रास्ट्रक्चर और बेटर करना होगा ताकि एक तो हम ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को रोक सकें और दूसरा इनकी फूड की अवेलेबिलिटी को इंश्योर कर सकें। अब ज़्यादातर अगर हम बात करते हैं लाइक जो एरियाज है मेजर 5 टाइगर जोन्स हैं, इनमें प्रॉब्लम्स क्या देखने को मिल रहे हैं? एक तो हैबिटेट में इंक्रोचमेंट देखने को मिल रही है, इलीगल हंटिंग देखने को मिल रही है टाइगर्स की, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट बढ़ते हुए हमारे को देखने को मिल रहे हैं और अनरेगुलेटेड कैटल ग्रेजिंग कि भाई गाय भैंस को चराने लोग वहां पर चले गए, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हुआ, वो भी आप प्रॉब्लम के तौर पे देखते हैं। और माइनिंग की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर इस एरिया में इंक्रीज हो रहा है जैसे टूरिज्म एंड ऑल इनकी वजह से। तो ये कुछ मेजर प्रॉब्लम्स हमारे सामने हैं। तो यहाँ पर टाइगर सेंसस के बारे में भी बात कर लेते हैं। National tiger conservation authority tiger census को कंडक्ट करती है, जहां पर रफली हर 4 साल बाद ये आपके टाइगर सेंसस कंडक्ट किए जाते हैं। अभी जैसे 2014 में, अ, आपके 2010, 14 और 18 और 22 में आपके ये टाइगर सेंसस कंडक्ट हुए थे। अभी बात की जाए कि बिग कैट अलायंस के बारे में भी एक बारी बा, बात कर लेते हैं। देखो बिग कैट अलायंस एक इंटरनेशनल अलायंस है जिसमें हम कोशिश कर रहे हैं जैसे leopards, puma, jaguar, cheetah, tiger, lion, leopards, इन सब की मतलब सात जो मेजर बिग कैट स्पीशीज है इनको हम प्रिजर्व कर सकें। एंड ये जितनी भी कंट्रीज में ये बिग कैट्स देखने को मिलते हैं इन्होंने मिलके इस अलायंस की फॉर्मेशन की है ताकि प्रॉपर इंफॉर्मेशन का फ्लो कर सके और इन स्पीशीज को प्रोटेक्ट करने के लिए जो भी बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं वो आपस में डिस्कस कर सकें। ओके सुमोना, आई ट्राई कि मैं इंग्लिश में भी उस चीज़ को कन्वे कर सकूं। तो यहाँ पर यू हैव टू अंडरस्टैंड, इसके अंदर जो हम इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस की बात करते हैं इसके अंदर एक जनरल असेंबली होती है जिसमें सभी जितनी भी कंट्रीज मेंबर हैं वो सभी आ जाएंगी। जनरल असेंबली के अलावा यहाँ पर आपको लाइक एक काउंसिल भी देखने को मिलती है जिसमें एटलीस्ट सेवन टू फिफ्टीन मेंबर्स आपके रहते हैं जो कि इलेक्टेड किए जाते हैं जनरल असेंबली के द्वारा। इनका काम क्या है? इनका काम है रिकमेंडेशन देना किस तरह से ये सात मेजर जो बिग कैट स्पीशीज है आपकी इनको हम प्रिजर्व कर सकें। अभी प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में भी जान लेते हैं बिकॉज इसके भी पचास साल कंप्लीट हुए। तो नाइनटीन सेवेंटी थ्री में इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया गया था जहां पर हम सर्वाइवल और कंजर्वेशन के ऊपर फोकस कर रहे थे टाइगर के। ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड आपका एक प्रोग्राम है जहां पर फंडिंग आपकी सेंटर के थ्रू आती है। इसको इंप्लीमेंट करने की जिम्मेवारी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के पास है और इसमें टाइगर के इंटायर इकोसिस्टम को कंजर्व करने की बात की जाती है। Means we are not just talking about कि हम टाइगर की पॉपुलेशन को बचाना चाहते हैं, हम इंटायर इकोसिस्टम इंक्लूडिंग उनकी जो फूड है, इंक्लूडिंग उनका जो हैबिटेट है, इन सबको ही हम प्रिजर्व करना चाहते हैं। अब इसमें स्टेट गवर्नमेंट का भी थोड़ा बहुत रोल रहता है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का भी रोल रहता है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस का भी रोल रहता है, जिससे आप एक्चुअल में टाइगर्स की पॉपुलेशन को इंक्रीज और इन्हेंस करते हैं। तो यहाँ पर इस टाइगर के बारे में, टाइगर के बारे में हमें इतना ही जानना है। लाइक ये कुछ डाटा वगैरह है but it's not that important. यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। अच्छा, टाइगर का आईयूसीएन स्टेटस क्या होता है जल्दी से बताना। टाइगर का आईयूसीएन स्टेटस क्या है?
क्या टाइगर क्रिटिकल इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है, इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है या वनरेबल कैटेगरी में आता है? हाँ जी, टाइगर का आईयूसीएन स्टेटस, टाइगर बेसिकली आपका इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। And try to learn this thing, India के पास 70% टाइगर की पॉपुलेशन है, means 70% of the world's tiger are only found in India. तो ये जो 3600 या 3000 नंबर आपको देखने को मिल रहा है, तो ये सिर्फ और सिर्फ इंडिया के अंदर लाइक, लाइक नंबर है और 70% ये रिप्रेजेंट करता है आपके वर्ल्ड के टाइगर्स को। अब मैंग्रोव पीटा बर्ड, ये कुछ ऐसा सा दिखने वाला मासूम सा जानवर है। ऑल्दो काफी सारे एरियाज में ये मिलता है, बट कुछ एरियाज में ये पहली बार देखने को मिला है। खासकर अगर हम बात करें उड़ीसा से सटे हुए एरिया में, उड़ीसा से सटा हुआ कौन सा एरिया, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ कुछ एरिया जैसे भितरकनिका और सुंदरबन एरिया में, उड़ीसा और जो आपका वेस्ट बंगाल के एरिया है भितरकनिका एंड सुंदरबन, इन दोनों में कुछ एरियाज में आपको पहली बार ये बर्ड स्पीशीज देखने को मिली है। अब अगर इसके हैबिटेट की बात की जाए तो जनरली ये आपको कुछ एक मैंग्रोव्स के एरिया में देखने को मिलता है, मतलब मैंग्रोव्स फॉरेस्ट में आपके साउथ ईस्ट एशिया में, साउथ एशिया में काफी कॉमनली ये बर्ड आपको देखने को मिलता है, काफी कॉमनली ये देखने को मिलता है। एंड इसका आईयूसीएन स्टेटस है नियर थ्रेटन। बस आपको इतनी ही चीजें इसके बारे में याद रखनी। अब इसमें एक कॉमन चीज जो आपको देखने को मिलती है, जैसे कोस्टल मैंग्रोव्स में देखने को मिलते हैं, जहां पर ये ग्राउंड्स के अंदर लाइक, या आप ये कह सकते हैं कि पेड़ जो पड़े होते हैं या ग्राउंड जो होते हैं उसके अंदर लाइक होल करके, गड्ढा करके उसके अंदर ये अंडे देती है, उसके अंदर ये रहती है। तो ये चीज यहाँ पर आपको याद रखनी है। तो ये इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट यूनिक इंफॉर्मेशन है लाइक मैंग्रोव पेटा बर्ड के बारे में। यहाँ पर तीन चीजें आपको याद रखनी है कि it's not endemic to particular part of India, कहीं ना कहीं बहुत से एरिया में ये आपको देखने को मिलती है, और भितरकनिका और सुंदरबन में ये अभी रिसेंटली आपको देखने को मिली है। ग्राउंड के अंदर छेद करके ये रहती है, और ये कहा जाता है कि लाइक इस बर्ड को अगर आप देखते हैं तो ये काफ़ी छोटी है, ब्राइट कलर की रहती है और मैंग्रोव्स में आपको देखने को मिल जाएगी। और इसकी कैटेगरी कौन सी रहती है? नियर थ्रेटन कैटेगरी। कौन सी? Near threaten category. अब सबसे बड़े डेंजर क्या है इसकी, लाइक क्यों इस स्पीशीज के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो इसमें आपको इसके खतरों के बारे में पता हो तो अर्बनाइजेशन, जिस तौर पे आप मैंग्रोव्स को डिस्ट्रॉय करते जा रहे हैं वो एक बड़ी प्रॉब्लम है। मैंग्रोव्स को एग्रीकल्चर फील्ड के लिए यूज कर रहे हैं, उससे भी इनके हैबिटेट के अंदर डिस्ट्रक्शन आ रहा है। तो ये दो चीजें, एग्रीकल्चर, एक्वाकल्चर एंड अर्बनाइजेशन, ये तीन चीजें हैं जिसकी वजह से इनकी जो पॉपुलेशन है वो अभी के लिए डिक्लाइन कर रही है, अभी के लिए डिक्लाइन कर रही है। अब अगला article we are talking about cheetah. आपको पता होगा चीता हमने इंट्रोड्यूस किया था कूनो टाइगर रिजर्व। अब इसकी पॉपुलेशन जितने हम बारह लाए थे उसमें से आधे तो मर गए हैं। अब हमारे सामने प्रॉब्लम ये है कि इन्हें कैसे कंजर्व किया जाए। जो इंट्रोडक्शन हमने यहाँ पर किया है इसको कैसे सक्सेसफुल बनाया जाए। तो यहाँ पर कुछ चीजें आपको याद रखनी है। चीता अगर हम बात करते हैं, one of the big cat species में से एक है आपका, जो कि एग्जिस्ट करता है ग्रासलैंड्स में। कहां पर एग्जिस्ट करता है? ग्रासलैंड्स में। एंड इंडिया में जो चीता इंट्रोड्यूस किया गया है वो चीता इंट्रोड्यूस किया गया प्रोजेक्ट टाइगर की तर्ज पे। यहाँ पर हम इंडिया के अंदर, जैसे आपको पता होगा आज़ादी के बाद हमारे यहाँ पर से चीता एक्सटिंक्ट हो चुका था। एक second, okay, you might be aware about कुछ चीज़ों के बारे में कि जैसे आपको पता होगा कि चीता इंडिया में जो एशियाटिक चीता मिलता था वो एक्सटिंक्ट हो चुका था आज़ादी के एक दो साल के अंदर अंदर। अब अगर बात की जाए इंडिया के अंदर हम चाहते हैं कि टूरिज्म को प्रमोट करें, खासकर एनवायरमेंटल टूरिज्म को, तो इस बिग कैट स्पीशीज को इंट्रोड्यूस करना हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो इस वजह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्लान किया था स्टार्टिंग में ही आफ्टर इंडिपेंडेंस कि हम ईरान से चीता लेके आएंगे, बट ईरान के ऊपर यूएसए के सैंक्शन लग जाते हैं जिसकी वजह से वो प्लान फ्रूटफुल नहीं हो पाता। एंड इवन ईरान ने एक डिमांड ये भी की थी कि हम आपको चीता देने को तैयार हैं, बट इसके रिटर्न में आपको हमें अपने लायंस देने पड़े। तो इंडिया थोड़ा सा उस चीज़ को लेके भी कंसर्न था कि भाई सिर्फ लायंस हमारे पास ही देखने को मिलते हैं। अब ऐसे ही चीता भी, अगर एशियाटिक चीता की बात की जाए तो वो सिर्फ ईरान में ही देखने को मिलते हैं, तीस के अराउंड आपके रहते हैं, तो वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में आ जाता है। वेयर एज अगर अफ्रीकन चीता की बात करें तो रिलेटिवली इनका नंबर ज़्यादा है। तो हमने यहाँ पर प्रोजेक्ट टाइगर की तर्ज पे ही आपकी जो ऑलरेडी एक एक्सटिंक्ट स्पीशीज थी that is चीता, उसे वापस से इंडिया में री इंट्रोड्यूस करने की कोशिश की।
अब हमने ये सोचा कि भाई आने वाले समय में हम 50 से ज़्यादा चीता इंडिया के वेरियस नेशनल पार्क में इंट्रोड्यूस करेंगे पाँच साल के अंदर, जहां पर हम ये मान के चल रहे हैं कि भाई थोड़ी बहुत मोर्टेलिटी रेट इनका हाई रहने वाला है, बिकॉज इकोसिस्टम को अडेप्ट करने में थोड़ा समय लगेगा। बिकॉज हमने जो चीता लेके आए हैं वो अफ्रीकन चीता है और एशियाटिक कंडीशंस के हिसाब से इसे एडजस्ट करने में थोड़ा टाइम लगेगा। इसमें कई आपके इंस्टीट्यूशंस जैसे लाइक अफ्रीका के या खासकर साउथ अफ्रीका के साइंटिस्ट वगैरह हमारी हेल्प कर रहे हैं कि कैसे हम इस चीज़ को मैनेज करें। इंडिया में इसकी responsibility national tiger conservation authority को दी गई है। एंड अगर चीता की बात की जाए, one of the oldest species तो है, बट आईयूसीएन कैटेगरी में वनरेबल कैटेगरी में आता है आपका अफ्रीकन चीता। एशियाटिक चीते की बात करी जाए तो ये आपका क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। यहां पर आपको इतना ही याद रखना है इसके बारे में। Now let us talk about next important animal, that is Asiatic dog dhole. ढोल के बारे में हमने बात की थी, आपको क्या लगता है ढोल कौन सी कैटेगरी में आना चाहिए आईयूसीएन? चलो एक रैपिड फायर क्वेश्चन देख लेते हैं। हमने अभी मैंग्रोव पीटा के बारे में पढ़ा था, एक बर्ड, इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? अभी हमने टाइगर के बारे में पढ़ा था, इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? और उसके अलावा हमने चीता के बारे में पढ़ा था, इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? जल्दी से, नियर थ्रेटन कैटेगरी में आता है, वनरेबल नहीं आकाश, वनरेबल नहीं, नियर थ्रेटन कैटेगरी। अगर बात की जाए इसके अंदर एक स्पेशल बात ये थी कि जैसे पेड़ सूखे हुए आपके गिरे हुए हैं तो ये उनके अंदर बोल करके छेद वगैरह करके उसके अंदर गड्ढा करके रहता है। तो मैंग्रोव पीटा के बारे में मैंने आपको बताया। टाइगर का आईयूसीएन स्टेटस, टाइगर का आईयूसीएन स्टेटस देखो इसी तरह से बार बार रिवाइज करेंगे ना तभी याद होगा। टाइगर का आईयूसीएन स्टेटस हमने अभी बात की थी, ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में आ जाता है। उसके बाद चीता, एशियाटिक चीता और अफ्रीकन चीता। जल्दी से, Asiatic cheetah critically endangered, African cheetah vulnerable category.
तो आइए अब बात करते हैं अपने इंपॉर्टेंट स्पीशीज की, दैट इज ढोल। अभी रिसेंट टाइम में ना आपका ढोल का लाइक वर्ल्ड ढोल डे बनाया गया था, तो उस वजह से थोड़ा न्यूज़ में रहा। और इसके अलावा आप ये याद रखना कि एशियाटिक चीता को, सॉरी वाइल्ड डॉग को आप अक्सर ढोल के नाम से जानते हैं, जो कि आपका वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न वेस्टर्न घाट, सेंट्रल इंडिया और even north eastern part of India, पूरे आपके इंटायर जो इंडिया का ये टेरिटरी है, इस पूरी टेरिटरी में ये आपको देखने को मिल सकता है। नॉर्दर्न पार्ट में थोड़ा कम देखने को मिलता है। साइट्स जो आपका एक इंपॉर्टेंट इंडेक्स है जिसमें सॉरी कन्वेंशन है जिसमें हम कोशिश करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड को रेगुलेट करने की, तो उसके भी बात करें तो अपेंडिक्स टू में आता है and wildlife protection act के भी शेड्यूल टू में आता है। मीन्स इसको इतना ज़्यादा थ्रेट नहीं है, रिलेटिवली थ्रेट कम है। तो यहाँ पर वर्ल्ड ढोल डे जो मनाया गया था that is on the twenty ninth twenty eighth of May. अब यहाँ आपको इतना तो याद रखना है, बट इसका आईयूसीएन स्टेटस जल्दी से बता दीजिए। IUCN status if we talk about, इसके हैबिटेट के डिस्ट्रक्शन की वजह से ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है, बट यस हैबिटेट बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है तो इतना ज्यादा खतरा नहीं दिखाई देता है, बट स्टिल इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। तो इसको याद रखना, इसको याद रखना कौन सी कैटेगरी में, इंडेंजर्ड कैटेगरी में। Now impact of cyclone Biparjoy on wildlife. Biparjoy का जो इम्पैक्ट है वो आपको वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया पे देखने को मिला था, तो इसका कुछ असर आपको एशियाटिक लॉयंस के ऊपर देखने को मिलेगा, क्योंकि आपका गुजरात वाले एरिया में, सौराष्ट्र गुजरात वाला जो एरिया है, यहाँ के तीन डिस्ट्रिक्ट जैसे अमरेली, जूनागढ़ और जूनगढ़, जूनागढ़ एंड भावनगर, यहाँ पर लोकेटेड आपके गिर सोमनाथ जो wildlife sanctuary है वहां पर इसका इंपैक्ट देखने को मिलता है। Now if we talk about इसके अलावा इसका असर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की पॉपुलेशन के ऊपर भी पड़ेगा, जो कि आपके इसी वेस्टर्न पेरिफेरी में एग्जिस्ट करते हैं। तो दैट्स वाई यहाँ पर थोड़े कंसर्न्स रेज होते हैं, बट इतना इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है ये। बट ये याद रखना कि आपके अक्सर जब भी इस तरह की चीजें न्यूज में आती है, जैसे एशियाटिक लॉइन आपके न्यूज में आए, तो इनका आईयूसीएन स्टेटस आपको पता होना चाहिए। तो लॉइन का आईयूसीएन स्टेटस क्या है? इट इज इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है, अपेंडिक्स वन में आता है आपके साइट्स के, और शेड्यूल वन में आता है wildlife protection act के।
इंडिया में सिर्फ गिर नेशनल पार्क में ये एग्जिस्ट करते हैं, ऑल्दो कूनो इनका एक पोटेंशियल हैबिटेट जोन हो सकता है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ ये याद रखना है कि ग्रासलैंड्स में मिलते हैं, किसके ग्रासलैंड्स में मिलते हैं, गिर फॉरेस्ट के ग्रासलैंड में मिलते हैं, इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। एंड ये जो आपकी स्पीशीज है साइट के अपेंडिक्स 1 और wildlife protection act के भी अपेंडिक्स 1 में आती है। हाँ, बट वहाँ पर आपकी ना बहुत ज्यादा endangered species पर्टिकुलर एरिया में मिलने वाली नहीं है। अब बात कर लेते हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, क्योंकि वो भी न्यूज में रहा था। तो great Indian bustard critically endangered category में आता है क्योंकि 150 अराउंड इसके लाइक इंडिविजुअल्स रहते हैं। उसके अलावा इसको सबसे बड़ा खतरा क्या है, देखो कई बार खतरों के बारे में जैसे Asiatic wild ass, Indian wild ass के बारे में क्वेश्चन आया था, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक वायर्स ऊपर से जा रही है, इलेक्ट्रिसिटी की वायर्स, वो एक मेजर थ्रेट है, थ्रेट है। ओवरहेड जो हाई टेंशन एक्सटेंशन वायर्स है ना, वो सबसे बड़ा थ्रेट है इसके लिए। प्लस ये जो लाइक आपने देखा होगा भाई, पाकिस्तान उधार लेने के लिए अलग-अलग, अ, क्राउन प्रिंसेस को यहाँ पर बुलाता है, फिर उनको, अ, शूटिंग करने के लिए स्पेस देता है, तो वो भी आके इनकी, अ, लाइक हंटिंग करते हैं, वो भी एक इनके लिए बड़ी प्रॉब्लम है। क्योंकि देखो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का साइज बहुत बड़ा है, तो बहुत तेजी से नहीं उड़ सकता, तो इसको अपने आप को बचाने में थोड़ी मुश्किल रहती है। तो इंटरनेशनल ट्रेड भी होती है इसकी, जैसे मीट के लिए। तो ये आपको ज़्यादातर किन एरियाज में देखने को मिलते हैं, राजस्थान और गुजरात तो एक कन्फाइंड एरिया है ही है, बट कुछ पैचेस में आपको महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में भी ये देखने को मिलता है। ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। एक आपका कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीशीज है, दैट इज बॉन कन्वेंशन, इसके अपेंडिक्स 1 में आता है। साइट्स जो ट्रेड से रिलेटेड आपका है उसके अपेंडिक्स 1 में आता है, and even wildlife protection act के भी शेड्यूल 1 में आता है। अब आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं मैं, क्या मैं ये कह सकता हूं टाइगर, लॉयन और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड और ढोल, इनको सेम प्रोटेक्शन लेवल प्रोवाइड है इंडिया के अंदर? जल्दी से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। क्वेश्चन बहुत सिंपल और सरल है। क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि भाई जो टाइगर है, लॉयन है, गिब्स है, गिब्स यानी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड और ढोल, क्या भारतीय, अ, न्यायपालिका, अ, न्याय व्यवस्था के अकॉर्डिंगली इन्हें सेम प्रोटेक्शन प्रोवाइडेड है? अब इसमें ऑड वन आउट कौन सा है?
अरे देखो टाइगर, लॉयन, गिब्स, ये तीनों ही शेड्यूल वन में आते हैं, तो सेम लेवल प्रोटेक्शन इनको प्रोवाइडेड है। पर ढोल जो है ये शेड्यूल टू में आती है, तो इस वजह से इसका जो प्रोटेक्शन लेवल है रिलेटिवली थोड़ा नीचे। अब इनमें से अगर मैं आपसे पूछूं इंडेंजर्ड कैटेगरी में कौन-कौन सी स्पीशीज आती हैं, endangered category, not saying critically endangered, I am saying endangered category में कौन-कौन से आते हैं आप, तो याद रखना आपके टाइगर आगे, लॉयन आगे और ढोल। क्रिटिकली इंडेंजर्ड में गिब्स है। मसाई जिराफ, अब देखो मसाई जिराफ इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं, तो इसके बारे में भी थोड़ा हमारे को पता होना चाहिए कि कहाँ मिलते हैं। किलिमंजारो वाला एरिया पता है आपको, तो वहां पर ये देखने को मिलता है मसाई जिराफ आपके। इसे कई बारी किलिमंजारो जिराफ भी बोला जाता है। तो यहां पर आपको याद रखना है कि one of the tallest animal है आपका। एंड, uh, इसके बारे में अगर इसके फिजिकल स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो लाइक, uh, लीफ शेप्ड आपके स्पॉट्स इसके ऊपर देखने को मिलते हैं। कलर इसका डार्क भी हो सकता है, बाकी जिराफ से थोड़ा डार्क कलर आपको देखने को मिलता है। हाइट भी इसकी कंपेरेटिवली काफ़ी ठीक ठाक रहते हैं बाकी जिराफ के मुकाबले, बट बिकॉज हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन हो रहा है तो अभी इनकी जो पॉपुलेशन है वो डिक्लाइन कर रही है। अब जो हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो रहा है उसकी वजह से बेसिकली यहाँ पर इंटरब्रीडिंग में प्रॉब्लम आ रही है, और जो जेनेटिक मटेरियल है आपस में, जैसे दो अलग-अलग हैबिटेट में फ्रेगमेंटेशन हुआ है तो वो आपस में, अ, आप ये कह सकते हैं कि, अ, जीन्स को एक्सचेंज करने में प्रॉब्लम आ रही है उनको, तो ये इनके सर्वाइवल के लिए एक मेजर प्रॉब्लम हो सकती है। अब कंजर्वेशन स्टेटस की बात की जाए तो जस्ट लाइक ढोल, ये भी आपके इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं। इंडेंजर्ड कैटेगरी में आने के साथ साथ I U C N, uh, I U C N के, अ, स्टेटस तो मैंने आपको बता दिया, बट साइट्स के अपेंडिक्स वन में आते हैं। अपने को उससे ज़्यादा इसके बारे में जानने की जरूरत नहीं है बिकॉज इंडिया में नहीं मिलते हैं, ये अफ्रीका के किलिमंजारो वाले एरिया में मिलते हैं, तो वहाँ के लॉ के अकॉर्डिंगली कहाँ पर क्या रहता है वो नहीं पता। अब रिप्रोडक्शन में गेस्टेशन पीरियड, जैसे एलिफेंट का पूछा था, हो सकता है इसका पूछ ले, तो पंद्रह मंथ का रहता है। एंड फीमेल जो जिराफ जो बच्चे को जन्म देती है वो ऑलरेडी आपका दो मीटर से ज़्यादा हाइट का होता है। एंड, uh, कुछ एक लाइक, uh, मिनट्स में या आवर्स के अंदर जैसे बच्चे को जन्म दिया, माँ बच्चे को लात मारती है, लात मार के उसको होश में लाती है। होश में लाने के बाद आप ये कह सकते हैं कि विद इन कुछ टाइम के, क्योंकि देखो इनके प्रेडेटर्स बहुत ज़्यादा हैं तो यहाँ पर इनको भागना पड़ता है, तो विद इन अगर आपसे एक स्टेटमेंट आ जाए कि भाई कुछ टाइम के अंदर ही इनका बच्चा पैदा होकर भागने लग जाता है, तो यस डेफिनेटली वो स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल करेक्ट है। ये जनरली हर्बीवोरस है और ये आपको ग्रासलैंड्स, श्रब्स।
और या आप ये कह सकते हैं जहां पर dry deciduous type of forest देखने को मिले, ऐसे एरिया में देखने को मिलते हैं। जनरली ये, अ, लाइक, अ, फ्रूट्स खा लेते हैं, वेजिटेबल्स खा लेते हैं, या आप ये कह सकते हैं कि बड़े-बड़े पेड़ों के पत्तों को खा लेते हैं, तो वैसा इनका डाइटरी प्लान रहता है। जनरली अफ्रीका में ईस्टर्न पार्ट जैसे केनिया, तंजानिया, इन एरिया के सवाना फॉरेस्ट के अंदर ये लोकेटेड। तो यहां पर आपसे अगर मैं पूछूं इस जिराफ के बारे में, सही जिराफ के बारे में, तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि ये सवाना फॉरेस्ट में देखने को मिलते हैं? क्या मैं ये कह सकता हूं इनका गेस्टेशन पीरियड 15 मंथ का रहता है? आफ्टर बर्थ बच्चा जो है वो भागना शुरू कर देता है कुछ ही घंटों के अंदर, और ये हर्बीवोरस है जो कि श्रब्स और ग्रासलैंड वाले एरिया में रहना पसंद करते हैं। इनमें से क्या कोई स्टेटमेंट गलत है? जल्दी से बताइए। हमने अभी पढ़ा मसाई जिराफ के बारे में, कुछ इस तरह से दिखता है। One of the, uh, longest height में सबसे लंबा आपका जिराफ है, जिसकी हाइट 15 मीटर तक भी चली जाती है कई बार। तो क्या ये पांचों स्टेटमेंट इसके बारे में करेक्ट है? ऑल करेक्ट, बिल्कुल सही। अच्छा, दूसरी चीज यहां पर मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि ये क्या केनिया और तंजानिया में मिलते हैं? क्या ये केनिया और तंजानिया में देखने को मिलते हैं? अफ्रीका में, नॉट अमेरिका, अफ्रीका में देखने को मिलते हैं, केनिया और तंजानिया। और कहाँ पर? सवाना वाले ग्रासलैंड की, खासकर इनका वहां पर लोकेशन।
डोरोसोफो डोरसोफिलिया। डोरसोफिलिया के बारे में जान लेते हैं। डोरसोफिलिया बेसिकली एक फ्लाई है, small fruit fly you can say, बड़ी छोटी सी जो लाइक आप ये कहते हैं ना कि अ, कई बार आप घर में फ्रूट्स रखते हो उसके ऊपर अ, कुछ मच्छर से भिनभिनाने लगते हैं, तो वो फ्रूट फ्लाइज होती है। तो ऐसी एक आपकी डोरसोफिलिया है। डोरसोफिलिया स्पीशीज अगर बेसिकली बात की जाए तो अगर इस स्पीशीज की बात की जाए तो आपको यहाँ पर ये याद रखना है कि ये बेसिकली, अ, लाइक अभी रिसेंटली कुछ एरिया में इसे ढूंढा गया है। इसका जो जेनेटिक मटेरियल है, इंटायर जीन्स, इसमें लाइक आप ये कह सकते हैं जीनस के अंदर 1500 से ज़्यादा ऐसी स्पीशीज आपको देखने को मिलती है। तो बस इसमें इसकी कोई आईयूसीएन स्टेटस तो है नहीं, पहली चीज़, ना ही इसका कोई साइट्स वगैरह के साथ लेना देना है। तो हमें बस ये याद रखना है, आपको एक क्वेश्चन आ जाएगा, recently Drosophila was in news, it is related to, it is related to small fruit fly है आपकी, बस इतना ही इसके बारे में आपको याद रखना है। Now let us talk about gecko. Gecko अभी लाइक इसके ऊपर रिसर्च कंडक्ट किया मिजोरम की यूनिवर्सिटी में। अब देखो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कुछ गीकोज आपकी उड़ सकते हैं, जैसे यहाँ पर लाइक इसकी बात करें तो इसकी बॉडी का जो डिजाइन है ये इस तरह से कि अगर ये पेड़ से गिरती है ना तो ये थोड़ा ग्लाइड कर सकती है। जैसे आपने देखा होगा कई मूवीज में ना हीरो कुछ ऐसे कॉस्ट्यूम्स पहनते हैं, अ, जैसे साहो मूवी में था शायद आई गेस, कि जो थोड़ा फ्लफी सा होता है, या मैंने टॉम क्रूज की कई मूवीज में ये देखा है कि जैसे ऊपर से कूदते हैं तो वो ऐसा होता है कि थोड़ा सा लाइक, अ, उनके बॉडी के ऊपर कुछ कवरिंग ऐसी रहती है कि हवा के साथ वो, अ, फ्लोट कर सकते हैं, थोड़ा ग्लाइड कर सकते हैं। तो इसमें भी वो खूबी देखने को मिल रही है, that is gecko Mizor-, uh, मिजोरमिनिस, सॉरी गीको मिजोरमनिसिस। तो यहाँ पर इस स्पीशीज का नाम याद रखना, गीको मतलब छिपकली, छिपकली की ही प्रजाति है, और ये जो मिजोरम है ये स्टेट का नाम बता रही है, और ये आपकी एक नई स्पीशीज मिली है जो फ्लाई कर सकती है। तो यहाँ पर आपको याद रखना कि ऐसी ये इकलौती नहीं है, साउथ ईस्ट एशिया में ऐसी 13 स्पीशीज आपकी और हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए गीको मिजोरम, मिजोरम निसिस ये आपको कहाँ देखने को मिली, तो नॉर्थ ईस्ट में मिजोरम में मिली है हमें। अभी रिसेंटली एक न्यू स्पीशीज इसकी हमने ये डिस्कवर की है। तो यहाँ पर इसके बारे में सिर्फ और सिर्फ इतना ही याद रखना। अब last topic of the day that is about hyenas. उसके बाद भी बहुत से टॉपिक हमारे पास बचे हुए हैं, जैसे वल्चर सर्वे या आपके यूरेशियन ऑटर के बारे में, हॉर्सशू क्रैब्स के बारे में आर्टिकल्स बहुत हैं, but we will be discussing it tomorrow. तो आइए हाइनास के साथ आज के टॉपिक को ख़त्म करते हैं एंड जानते हैं हाइनास के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। देखिए, अगर हाइनास की बात करें जाए तो ये कार्निवोरस आपके एनिमल्स हैं जो पैक के अंदर काम करते हैं, मीन्स ग्रुप के अंदर काम करते हैं। इनमें क्लैंस वगैरह होती हैं, मतलब पूरी हायरार्की अरेंज होती है। जैसे मान लो जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट होंगे वो आपके आगे रहते हैं, जो जब सबसे वीकेस्ट होते हैं वो बीच में रखे जाते हैं, और पीछे की तरफ भी लाइक आपके लाइक, लाइक स्ट्रॉन्गेस्ट एनिमल यहाँ पर देखने को मिलती है। हमेशा इनमें हाईएस्ट रैंकिंग में आपको क्वीन देखने को मिलेगी, मतलब फीमेल आपको देखने को मिलेगी टॉप मोस्ट, अ, इसकी हायरार्की में। तो मतलब आप ये मान के चले कि अगर इसमें फी-, झुंड में कोई फीमेल है तो वो हो सकता है कि इस झुंड की रानी हो। अब यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें याद रखने की, अ, जैसे हाइनास आपको एशिया और अफ्रीका दोनों कंट्रीज में देखने को मिलते हैं, नॉट जस्ट अफ्रीका में। ये जनरली आपको ग्रासलैंड्स में देखने को मिलेंगे जहाँ पर शिकार इजीली कर सके। तो यहाँ पर जैसे ग्रासलैंड्स हो गए, वुड्सलैंड्स हो गए, सवाना फॉरेस्ट हो गए, या सब डेजर्ट्स हो गए, माउंटेन्स के भी कुछ एरियाज में। खासकर अगर बात करें तो इनकी जॉ काफ़ी स्ट्रांग रहती है, तो जिसकी वजह से ये अटैक करते हैं जैसे नेक वगैरह वाले एरिया में। तो यहाँ पर लाइक अगर बात की जाए इनको like they are not like कि सोशल एनिमल टाइप से नहीं होते, ऑल्दो कुछ मूवीज में मिसकंसेप्शंस वगैरह दिखाई जाते हैं, but yes they are not like very social. और इनको, इनकी पॉपुलेशन अच्छी खासी रहती है, तो इस वजह से लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आते हैं। एंड, uh, कुछ आपके स्ट्रिप्ड जैसे हाइनाज होते हैं वो, uh, नियर थ्रेटन कैटेगरी में आते हैं। ब्राउन हाइनाज भी आपके नियर थ्रेटन कैटेगरी में आते हैं, एंड अड्रॉफ आपके हाइनाज लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आते हैं। तो डोमिनेटेड हमेशा याद रखना, पहली चीज क्लैन को डोमिनेट कौन करता है, फीमेल हाइना। दूसरी चीज आईयूसीएन स्टेटस की बात की जाए तो जनरली लीस्ट कंसर्न से लेकर नियर थ्रेटन कैटेगरी में आता है, तो आईयूसीएन स्टेटस के बारे में इसमें नहीं पूछेगा UPSC. गेस्टेशन पीरियड चार महीने का रहता है, जिसमें एक से चार बच्चों को ये जन्म देते हैं, जिसमें जो भी फीमेल होगी आगे चलकर हो सकता है क्लैन को वो ही रिप्रेजेंट करे। इसके अलावा like they are not very social, कहीं ना कहीं रूथलेस किलिंग मशीन के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। और ये ग्रासलैंड के इकोसिस्टम में रहते हैं और एशिया और अफ्रीका दोनों में ही भर भर के अच्छी मात्रा में देखने को मिलते हैं। तो आज के अपनी डिस्कशन में हम इतना ही करने वाले हैं, but yes we have a lot of topics to go. तो हो सकता है कि कल की क्लास थोड़ी सी मैं लंबी एक्सटेंड करके इस टॉपिक को कल ख़त्म करूं। प्रैक्टिस क्वेश्चन कल हम देखेंगे, but yes try to learn those things की आज जो हमने स्पीशीज के बारे में आईयूसीएन स्टेटस के बारे में देखा है उसको एटलीस्ट याद करके आना। कल हो सकता है कि उसके बारे में मैं आपसे सवाल करूं। आज की क्लास में इतना ही था, कोई डाउट हो आपको तो आप पूछ सकते हैं।
डाउट है? देखो कल की क्लास में हमारे पास टॉपिक्स में हम जो चीज़ें पढ़ने वाले हैं, जैसे कुछ नई स्पीशीज़ हमें मिली हैं उनके बारे में जानेंगे, फिर कुछ जैसे बैट्स के जीनोम सीक्वेंसिंग के बारे में हम चीज़ समझेंगे, फिर हम पॉर्कोप्लिन के बारे में जानेंगे, और उसके अलावा जैसे, अ, कश्मीर फ्लाई कैचर के बारे में हम पढ़ेंगे, देन सेकेंड बर्ड के बारे में हम जानेंगे, सेकेंड बर्ड, देन यहाँ पर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में थोड़ा हमारा आर्टिकल्स रहने वाले हैं, फिर एशियाटिक ब्लैक बियर के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, हुलॉक गिबन के बारे में हम देखने वाले हैं, उसके अलावा, अ, कश्मीर स्टैग हुंगल के बारे में हमारा डिस्कशन रहेगा, इंडियन ईगल आउल के बारे में हमारा डिस्कशन रहेगा, और, और बहुत सी चीज़ें हैं जो हमें कवर करनी है कल के आर्टिकल। तो कोशिश करना कल की क्लास ज़रूर से अटेम्प्ट करना। अ, कल की क्लास हो सकता है कि अपनी फाइनल क्लास हो एनवायरनमेंट सीरीज़ की। इसके बाद एक टॉपिक रहता है मंडे को, अगर लूँगा मैं उस टॉपिक को तो वो रहेगा पोल्यूशन। इसके बाद इस सीरीज़ में हम और क्लासेस नहीं देखेंगे कि इन्वायरमेंट में इतने ही एरिया से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बन सकते थे, तो मिनिमम टाइम में मैक्सिमम आउटपुट यहीं से ही आ सकता है। तो आज के इस डिस्कशन को यहीं एंड करते हैं। आई होप आपको डिस्कशन अच्छी लगी हो। आपको कल मिलता हूँ एक बार फिर से एक बजे अपनी नई क्लास। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।